मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है हर पहलू जिंदगी का इंतिहान होता है डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है संगीता और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और इसी के साथ ही आज मैं एक बहुत ही यून बहुत fun exciting game लेकर फिर से हाजीर हों और बना रही हो एक बहुत यूनीक और new game इसके लिए हमें यह एक balance game है इसके लिए हमें कुछ खास preparation नहीं करनी है हम कोई भी दो glass steel के glass नॉर्मल वाले ले ले लेंगे इसमें हमें दो glass की भी जाजा तर जौरत नहीं पड़ती है एक ही glass में काम हो जाता है लेकिन मैं फिर भी एक glass extra ले रही हूं कि बाईचांस अगर सबके इसमें coin पूरे हो जाए तो इसे एक glass को एक बार side कर देते हैं और इसे एक glass से खेलते हैं और हमें कुछ one or two rupees के coin चाहिए बस हमें इतनी ही preparation पहले से करनी है इसके अलावा हमें कुछ भी preparation नह करेंगे सिरब वही coins हमें लेने हैं यह जैसे इस तरह से टिक गया है इस तरह से हमें सभी coins को ले रहा है तो चलिए मैं बन मिनट का time लगा करके इस game को खेल कर बताती हूं जैसे मेरा बन मिनट स्टार्ट होता है अब अब इन coins को इसी तरह से balance करते जाना है यह coins अगर हमारे गिर जाएंगे तो वह हमारा count नहीं होगा इसके उपर जितने coins रहेंगे one minute complete होने के बाद हमें फिरब उतने ही coins गिने जाएंगे अगर हमारे एक coin गिर जाता है तो mostly बाकी के coins भी उसके साथ गिर जाते हैं इसलिए हमें बहुत ध्यान से खेलना है कि हमारे यह सभी coins इसके उपर देख जाएं जैसे अगर मैं इसको यह मेरा glass पूरा complete हो गया है तो अब मैं इसे second glass लेती हूँ इसलिए मैंने एक और glass रखा था कि बाइचांस अगर हमें जड़त पड़े क्योंकि मेरे इस time सभी coins इसके उपर ठिक रही हैं इसलिए मेरा यह suppose मेरा one minute complete होता है और मैं इस coin को नहीं रख पाई हूँ तो यह नहीं गिना जाएगा तो one two two तो इस glass में आये हैं और one two three four five six seven eight nine nine coin इसमें आये हैं तो मेरा score हुआ 11 by chance की बात है कि मेरा एक भी coin इसके अंदर नहीं गिरा है अगर by chance ऐसे एक coin गिर जाता और बाकी के बाहर भी गिर जाते हैं तो अब हम इसके one two और three coins जो इसके अंदर है वह 11 में से three minus कर देते तो मेरा score सिरफ eight रह जाता लेकिन क्योंकि मेरा एक भी coin नहीं गिरा है तो मेरा score हुआ 11 जिस member का score सबसे ज्यादा होगा वह इस game का winner होगा तो कैसा लगा आपको मेरा ये game अगर आपको मेरा ये game पसंद आया हो तो मेरे game को like के लिए share कीजिए मेरे channel को subscribe कीजिए और comment करके मुझे जरूर बताइए कि आपको मेरे ये game कैसे लगते हैं और अगर आपको किसी और theme पर भी game चाहिए तो बताइए चलिए अगले video में फिर से मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद